नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। Anand rathi wealth के चौथी तिमाही के नतीजे आ चुके हैं जो कि स्क्रीन पे आप देख रहे हैं। सबसे पहले एक डिविडेंड डिक्लेयर किया कंपनी ने छः रुपये पर शेयर का, जो कि आपके सामने है, और इसके लिए डेट डिक्लेयर नहीं की गई है। आगे इन्होंने बताया चूंकि फाइनल डिविडेंड है इसलिए एजीएम में डिसाइड किया जाएगा, उसके बाद अप्रूवल मिलने के बाद कंपनी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट मेंशन करेगी। उसके बाद सीधे आते हैं कंपनी के कंसोलिडेटेड नंबर्स की शीट में। इसमें अमाउंट सारा इन्होंने लाखों में मेंशन किया हुआ है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगी, चैनल पर नए आए सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। अब देखिए बात करेंगे सबसे पहले कंपैरिजन टोटल रेवेन्यू का कंपनी का कैसा रहा। यहाँ देखेंगे दिसंबर 21 के नतीजे और ये मार्च 22 के, यानी तिमाही आधार पर कंपनी का रेवेन्यू देखेंगे। अमाउंट चूंकि लाखों में एक सौ आठ पॉइंट छियासठ करोड़ के सामने एक सौ चौदह पॉइंट पचहत्तर करोड़ का कंपनी का रेवेन्यू तिमाही आधार पर बढ़ के आया है। साथ ही अगर देखेंगे इसका पिछले साल से यानी मार्च 21 से मार्च 22 एक साल के अंतर से, तो रेवेन्यू में आपको काफ़ी अच्छे गेंस यहाँ देखने को मिलेंगे, जो कि साढ़े छिहत्तर करोड़ के सामने बढ़कर आए हैं, करीब पौने पंद्रह करोड़ के। यहाँ काफ़ी अच्छे गेंस कंपनी को साल दर साल आधार पर हुए हैं। आगे आते हैं सीधा प्रॉफिट पे, जो कि इस कॉलम में आप देख रहे हैं एक्सपेंसेस टैक्सेस सब हटाने के बाद कंपनी का शुद्ध मुनाफा बत्तीस करोड़ से बढ़ के आया चौंतीस पॉइंट साठ करोड़ का। वहीं साल दर साल देखेंगे तो दस पॉइंट बीस करोड़ के सामने आपको बढ़त दिखेगी, करीब साढ़े तीन गुना का जंप किया है कंपनी का मुनाफा साल दर साल आधार पे। पीबीटी देखते हैं, कंपनी के टोटल रेवेन्यू में से खर्चे सीधे सीधे निकाल दिए जाएं तो रेवेन्यू कैसा बचता है, पीबीटी कैसा बचता है, तो करीब पौने तैंतालीस करोड़ के सामने बढ़ के मुनाफा कंपनी का चौवालीस पॉइंट जीरो सात करोड़ का है, जो कि लास्ट ईयर सोलह पॉइंट चौंतीस करोड़ का था, यानी ढाई गुना तक की बढ़त कंपनी के पीबीटी में वाई ओ वाई भी आई है। तो ये अच्छे नतीजे पोस्ट किए गए हैं। आगे आते हैं सीधे कंपनी के ईपीएस पे, जो कि सात पॉइंट बहत्तर रुपये पर शेयर के सामने आठ रुपये बत्तीस पैसे की आई है, जो कि लास्ट ईयर दो पॉइंट उनचास रुपये की थी। उसके सामने देखेंगे तो करीब साढ़े तीन चार गुना का जंप आपको ईपीएस पे साल दर साल भी देखने को मिल रहा है, यानी वाई ओ वाई। अब देखिए बात करें अगर डेली चार्ट की तो आपको याद होगा 550 के प्राइस पे इशू आया था और स्टॉक में डिसेंट गेन मिले थे। उसके बाद स्टॉक ने दो बार 550 के प्राइस को हिट किया और वहीं पे सपोर्ट लिया। फिलहाल स्टॉक के लिए एक, एक रेजिस्टेंस का काम कर रहा है वो छः सौ पच्चीस रुपये का लेवल और 615 पे फिलहाल ट्रेड कर रहा है। जिस हिसाब से नतीजे मुझे लगता है ये कल या आने वाले दो चार दिनों में 625 को आराम से ब्रेक करेगा और ये ब्रेकआउट स्टॉक को रिसेंट हाइज लगाएगा, जो कि तीन चार दिन तीन चार ट्रेडिंग सेशन पहले स्टॉक ने 635 के हाई लगाए थे। ओवरऑल आने वाले वीक्स में जल्दी यहाँ 650 के टारगेट आराम से बनेंगे, हो सकता है उससे पहले ही बनते हुए देखने को मिले। तो बाय कर रखा है तो कमेंट कर बताइएगा आपका क्या ओपिनियन है, क्या आपने अभी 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 भी होल्ड कर रखा है। वीडियो अच्छा लगा इसको लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।